इस तरह के स्टेटमेंट elvish yadav ने दिए हैं जिससे सलमान खान को गुस्सा आ सकता है। जी हाँ, सलमान खान को चिढ़ाते नजर आ गए हैं। सलमान से इनडायरेक्टली पंगा ले लिया है elvish yadav ने। दरअसल munawar faruqui को लेकर हाल ही में खबर आई कि हुक्का बार में छापेमारी के दौरान उन्हें हिरासत में लिया गया था। मामला दर्ज करने और पूछताछ के मामले में पुलिस ने उन्हें बाद में छोड़ भी दिया, लेकिन इस पर एल्विश ने ट्वीट किया है। जी हाँ, elvish yadav ने जो ट्वीट किया इसकी वजह से सलमान खान से एल्विश टकरा रहे हैं और उन्हें गुस्सा दिला रहे हैं, कह रहा है सभी लोग। बिग बॉस OTT 2 के विनर रहे हैं एल्विश, सबको पता है, विवादों में अक्सर रहे हैं। 26 मार्च को हुक्का बार में रेड के बाद मुंबई पुलिस ने जो मुनव्वर को गिरफ्तार किया था, इसे लेकर एल्विश ने ट्वीट में चुटकी ली और कहा, बिग बॉस के बाद सबका बुरा टाइम शुरू हो जाता है क्या? जी हाँ, ट्वीट कर एल्विश ने ये लिखा है। जैसा कि आप जानते ही हैं, एल्विश के बाद बिग बॉस 17 के विनर मुनव्वर रहे हैं। कानूनी पचड़ों में वो फिर फंस गए हैं शो जीतने के बाद। यूजर्स इसीलिए एल्विश के ट्वीट पर कर रहे हैं सवाल, रमजान के महीने में मुनव्वर चिलम कैसे पी सकते हैं? सवालों से जूझ रहे हैं मुनव्वर और एल्विश, जिसके बाद निशाने पर सलमान खान के शो को लेकर भारी ज्यादा मुसीबत में पड़ सकते हैं, कहा जा रहा है। Next9Life strip report.